Hello friends, तो मैं कहना चाहता हूं कि अब वीडियोस आएंगी हर हफ्ते, मतलब हर हफ्ते से मतलब कि हर हफ्ते में चार वीडियोस आएंगी, क्योंकि लॉकडाउन लगभग लगभग काफ़ी हद तक लग चुका है, घर पे पड़े हुए हैं, क्या करना है, वीडियोस ही बनानी है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अब जो बॉन्ड्स थे वो ख़त्म हो चुके हैं, जब तक ख़त्म हुआ है जब तक तो दबा के वीडियो बनाएंगे। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि संडे के बाद से हर हफ्ते चार वीडियोस आएंगी। मेरी कोशिश तो यही रहेगी, तीन हो सकती है लेकिन तीन से नीचे नहीं जाने दूंगा, ये मेरा आप लोगों से वादा है। तो अब शुरू करते हैं, तीन एपिसोड मुझे Explain करने हैं इसी वीडियो में, ताकि हर हफ्ते फिर हम लोग एक वीडियो पर ही बात कर सकें। तो 969, 970 और 971 ये तीन एपिसोड मुझे कवर करने हैं इस ही वीडियो में। मेरी आवाज़ थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती है क्योंकि मुझे जुकाम है, मैं अभी अभी फीवर से ठीक हुआ हूँ दोस्तों, मुझे मलेरिया हो गया था, इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, नहीं तो और जल्दी वीडियोस बनाने लगता। अब मैं ठीक हुआ हूँ तो मैं वीडियो बनाना शुरू कर रहा हूँ। आवाज़ में थोड़ा सा ऊपर नीचे अंतर हो सकता है तो इसके लिए मुझे माफ़ कर देना। अब आइए एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। शुरू करेंगे एपिसोड 969 से। तो आइए फिर शुरू करते हैं एपिसोड 969, जो कि बड़ा ही कमाल का एपिसोड था और बहुत कुछ मिला जानने के लिए और पहचानने के लिए भी। तो एपिसोड की शुरुआत कुछ इस तरीके से होती है कि अब सब लोग खुश होते हैं क्योंकि ये एक लेजेंडरी क्रू बन चुका था जिसने One Piece को ढूंढ निकाला था और इन्होंने वो लास्ट आइलैंड भी ढूंढ निकाला था जिसका इन्होंने नाम रखा था लाफ टेल। तो अब होता क्या है, जो गोल्डी रॉजर होता है वो अब मैदान में आता है, सबसे बातें कर रहा होता है। तो यहाँ पे जो सिल्वर रेलिग होता है वो रॉजर से बोलता है कि तुम्हें याद है जब तुम सबसे पहली बार मुझे मिले थे तो तुमने क्या कहा था मेरे से? रॉजर बोलता है कि हाँ मुझे याद है, मैंने तुमसे कहा था कि हम दोनों मिलके दुनिया को ऊपर नीचे कर देंगे। और इसके बाद जो सिल्वर रेलिग होता है वो बोलता है कि तुमने ये भी कहा था कि हमारा मिलना कोई इत्तेफाक नहीं है, ये हमारी डेस्टिनी है। तो यहाँ पर रॉजर बोलता है कि बिल्कुल हाँ मैंने यही बोला था और मुझे लगता है कि मैंने अपना प्रॉमिस को जो है पूरा कर दिया है। तो यहाँ पे सिल्वर रेलिग बोलता है कि हाँ तुमने पूरा कर दिया है। सब लोग बहुत खुश होते हैं क्योंकि भाई इन लोगों ने आखिरकार One Piece ढूंढ निकाला होता है। सब लोग खुश होते हैं, जश्न मना रहे होते हैं, पी रहे होते हैं। अब क्या होता है, जो बगी होता है, बगी होश में आता है, बगी खाना खा रहा होता है, तभी जो शंक्स होता है वो भागता हुआ आता है और बगी से बोलता है कि कैप्टन की शिप आ चुकी है, इसका मतलब कैप्टन आ गया है। अब ये दोनों जाते हैं रॉजर से मिलने के लिए। ये दोनों रॉजर से मिलते तो हैं, लेकिन शंक्स एक बात समझ जाता है कि ये अब आखिरी सफ़र था जो इन लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। अब ये लोग कोई भी नए सफ़र पर नहीं जाएंगे। तो शंक्स की आंखों से आंसू छलक पड़ते हैं और शंक्स रोने लगता है। सबके आंखों में आंसू होते हैं क्योंकि सबको पता होता है कि अब ये आखिरी सफ़र होने वाला है। दोस्तों जो पर्चे होते हैं गोल्डी रॉजर के वो पूरी दुनिया में बढ़ चुके होते हैं क्योंकि अब वो बन चुका होता है the pirate king Gold D Roger. लेकिन government इतनी थरथराई होती है गोल्ड डी रॉजर से कि उन्होंने उसका नाम छापा होता है गोल्ड रॉजर। लेकिन जितने भी शिप पे लोग होते हैं वो सब समझ जाते हैं कि आखिरकार government ने उसका नाम गोल्ड डी रॉजर की बजाय गोल्ड रॉजर क्यों छापा है। इन सबको सच्चाई पता होती है दोस्तों। जब सबको पता पड़ता है कि रॉजर के पास कितना सोना है, कितना नेम फेम सब कुछ है, तो बड़े-बड़े पायरेट्स और मरीन मैदान में उतर चुकी होती है। गार्प भी मैदान में उतर चुका होता है और दोस्तों the golden lion शिक्की ये भी मैदान में उतर चुका होता है, या फिर बोलो हंटिंग करने के लिए उतर चुका होता है गोल्डी और रॉजर की। अब रॉजर अपने ग्रुप को डिसबैंड करने वाला होता है, लेकिन उससे पहले उसे याद आता है कि कैसे दो सी किंग्स आपस में बातें कर रहे होते हैं, जो कि हमें दिखाया भी जाता है कि रूलर का जन्म होने वाला है और वो इस दुनिया पे रूल करेंगे। तो यहां पे दोस्तों होता क्या है कि जो रॉजर होते हैं, रॉजर को एक बात याद आती है कि जब उसने पूछा था कि जो नई मरमेड है जो सी किंग से बातें कर सकती है, जो एक वेपन है पोसाइडॉन है, उसका जन्म कब होगा, तो शार्लिन ने बोला था कि 10 साल बाद उसका जन्म होगा। और यहां पर दोस्तों जो सी किंग्स थे वो बात कर रहे थे कि 10 साल बाद एक रूलर का जन्म होगा, एक नहीं दो रूलर का जन्म होगा, और 15 साल के बाद वो लोग, मतलब 15 साल तक वो लोग बड़े होंगे और फिर उसके बाद वो लोग रूल भी करेंगे। दोस्तों यहां पर दो लोगों का नाम साफ हो चुका था। पहला था शिराहोशी, जो फिशमैन आइलैंड पर राज करेगी दोस्तों। यस हाँ, वो वहां की प्रिंसेस है, बिल्कुल राज कर सकती है, पावरफुल है, एक वेपन है, पोसाइडॉन है, राज करती या फिर करेगी भी। फ्यूचर में हमें पता पड़ेगा कि वो राज करेगी, कितना राज करेगी। और दूसरा जो था दोस्तों वो है मोंकी डी लूफी। लेकिन जब ये बात रॉजर को याद आई थी तो रॉजर ने बोला था कि वो दूसरा इंसान मेरा बेटा होगा जो इस दुनिया पे राज करेगा। इस चक्कर में उसने अपना ग्रुप डिसबैंड किया और वो बीवी की तलाश में निकल गया। लेकिन हमें पता है कि वो एस तो नहीं था, तो इसका मतलब वो दूसरा बंदा कोई और नहीं, वो है लूफी। और जो बात बोली थी रॉजर ने कि जो इंसान इस दुनिया पे राज करने वाला है वो हमें भी सरपास कर देगा, लूफी दोस्तों बहुत ताकतवर बनने वाला है फ्यूचर में, क्योंकि उसे सरपास करना है गोल्डी रॉजर को और गोल्डी रॉजर के क्रू को भी। अब जो ग्रुप था वो डिसबैंड हो चुका था और गोल्डी रॉजर का जो आखिरी जो मतलब अपने क्रू से जो आखिरी ऑर्डर दिया था वो ये था कि जाओ ओडिन को उसके घर तक अच्छे से छोड़ के आओ। तो यहाँ पे जो सिल्वर रेलिग होता है वो जाता है ओडिन को वानो में छोड़ के आता है और फिर सब लोग अलग अलग हो जाते हैं। जैसे ही ओडिन वानो में पहुंचता है उसका अच्छे से स्वागत होता है, मतलब अच्छे से क्या स्वागत होता है, बस उसके बीवी बच्चे और जो आकाजाया नाइन होते हैं बस वही लोग उसका स्वागत करते हैं। लेकिन दोस्तों क्या होता है, वो माहौल में गर्मा गर्मी समझ गया होता है कि वानो में चेंजेस तो हुए हैं, वो वहां पे उनसे पूछता नहीं है लेकिन वो समझ तो जाता ही है। अब क्या होता है, वो वानो कुरी में अंदर जाता है तो उसे पता पड़ता है कि यार यहाँ पे पहले फैक्ट्री नहीं थी, अब यहाँ पे फैक्ट्री आ चुकी है। लेकिन लोग ओडिन से नफरत नहीं कर रहे होते हैं क्योंकि जो तोकी होती है, तोकी ने लोगों की मदद करी होती है, जिस वजह से वो लोग ओडिन को अभी अच्छी नज़र से देख रहे होते हैं कि चलो बाप ना सही लेकिन जो बीवी और बच्चे हैं वो तो कम से कम हमसे अच्छे से बात करते हैं, और यही बात लोगों को अच्छी भी लग रही होती है। लेकिन अब जो आकाजाया नाइन होती है वो ओडिन को सब कुछ बताती है कि आखिरकार यहाँ पे हुआ क्या, तुम्हारे पिताजी मारे गए और उन्होंने जब तक तुम ओडिन वानो में नहीं थे तुम्हारे पीछे वो जब तक के लिए वानो का शोगन बना गए ओरोची को, और ओरोची ने काइडो के साथ मिलकर कितने अत्याचार करे हमारे ऊपर, उसने पूरा वानो का स्ट्रक्चर ही बदल डाला, इवन तुम्हारे बच्चों के ऊपर जानलेवा हमला भी करवाया। ये सुनकर जो ओडिन होता है उसके दिमाग की खिसक जाती है और जो पुराना वाला ओडिन होता है वो मैदान में अब वापस आ चुका होता है, जो अग्रेसिव होता है और मार धाड़ करने में विश्वास रखता है। अब हम लोग बात करने वाले हैं एपिसोड 970 की, तो आइए शुरू करते हैं। ये एपिसोड भी बहुत मजेदार था क्योंकि भाई मतलब जो म्यूजिक था एपिसोड का, जो हमें दिखाया वो सब कुछ मजेदार था। तो अब होता क्या है कि जैसे ही ओडिन को पता पड़ता है कि कैसे ओरोची ने उसकी फैमिली के ऊपर जानलेवा हमला कराया, तो वो अब आओ देखता है ना ताओ देखता है, क्योंकि उसका दिमाग गर्म हो चुका होता है। अब वो बस ओरोची को मारना चाह रहा होता है और वो कुरी को छोड़ के निकल जाता है। यहां पर जो तोकी होती है वो उसे रोकने की कोशिश भी करती है, लेकिन हर कोई उसे रोकने में नाकामयाब रहता है। अब क्या होता है, ओरोची बस दारू पी रहा होता है, लड़कियों के साथ मजे कर रहा होता है, लेकिन इधर जो ओडिन होता है वो बस उसका पूरा फोकस ओरोची के ऊपर होता है, वो ओरोची को जान से मारना चाह रहा होता है। तो वो बस कैपिटल की तरफ भाग रहा होता है, भाग रहा होता है। जो लोग होते हैं वहां पे कैपिटल में वो देखते हैं कि ओडिन मैदान में आ चुका है, उनके अंदर एक आशा जाग जाती है कि अब हम लोग इस नरक से आजाद होने वाले हैं क्योंकि ओडिन मैदान में आ गया होता है।
ओडिन कैपिटल में अंदर घुसता है, जहां पे ओरोची होता है वहां पे घुसता है। ओरोची से मुकाबला होने से पहले वहां पर ओरोची के कुछ सोल्जर्स होते हैं जिन्हें ओडिन मिनट से पहले हरा देता है। अब वो सीधा ओरोची के रूम में पहुंच जाता है और ओरोची को बस जान से मारने वाला ही होता है कि वहां पे बैठा होता है कुरोजुमी सेमीमारू, जिसके पास होता है devil fruit barrier barrier no Mi, जो कि बहुत ही कमाल का है। जिसको नहीं पता है बैरियर बैरियर फ्रूट कौन सा है, तो आप लोगों ने ड्रेस रोजा में एक बंदा देखा था जिसका नाम है बार्टोलोमियो, जो कि लूफी की जो ग्रैंड फ्लीट है उसी का हिस्सा है बार्टोलोमियो। वो बैरियर बैरियर फ्रूट का यूज करता है, लेकिन उससे पहले इस फ्रूट को यूज करता था कुरोजुमी सेमीमारू। वो ओरोची को बचा लेता है और ओडिन जो उसका बैरियर होता है सेमीमारू का, उसे तोड़ने में नाकामयाब रहता है। अब उसने पूरा पोटेंशियल यूज करके उसे तोड़ने की कोशिश करी कि नहीं करी, ये तो खैर मुझे महसूस नहीं हुआ कि उसने अपना पूरा पोटेंशियल लगा दिया हो उस बैरियर को तोड़ने में, क्योंकि जिस हिसाब से फ्यूचर में उसकी पावर दिखने वाली है ओडिन की, मेरे ख्याल से वो बैरियर को तोड़ देता। लेकिन अभी राइटर शायद नहीं चाहता था कि वो बैरियर टूटे और ओरोची मारा जाए, तो यहाँ पे बैरियर की बदौलत ओरोची बच जाता है। लेकिन जो अब जो ओडिन होता है वो दिमाग से काम लेता है। वो बोलता है कि मेरे पिताजी ने एक फैसला किया था, मुझे वो फैसला पता है कि जब तक मैं ओडिन, जब तक मैं वानो में नहीं हूं, जब तक वानो का ख्याल रखोगे ओरोची, लेकिन अब मैं वापस आ गया हूं तो मुझे मेरा पद वापस कर दिया जाए, क्योंकि लोग तो इसी बात पर भरोसा करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो बुढ़िया होती है वो मैदान में आती है और वो सुकुयाकी के रूप में आती है, और यहाँ पर जो ओरोची होता है बोलता है कि लोग तुम्हारी बातों पर भरोसा नहीं करेंगे, लोग शोगन की बातों पर भरोसा करेंगे। और यहाँ पर जो ओडिन होता है वो समझ जाता है कि मैं पूरी तरीके से हार चुका हूं, और वो ओरोची की बात मानने के लिए राजी हो जाता है। और वो जैसे ही ओरोची के कमरे से बाहर निकलता है वो वानो में डांस करना शुरू कर देता है। लोगों ने बड़ी उम्मीदों से ओडिन की तरफ देखा था, लेकिन लोगों को कुछ नहीं पता होता है कि अंदर क्या हुआ। और इस तरीके से दोस्तों लोगों की आशाएं टूट जाती हैं और ओडिन पूरी तरीके से ओरोची के कंट्रोल में होता है। अब दोस्तों जो ओडिन है वो हर हफ्ते ओरोची के गेट के सामने ऐसे ही आता था और वहां पे डांस करता था। उसकी एक तरह से ये जॉब थी कि वो आएगा, वहां पे डांस करेगा और लोगों को हंसाने की कोशिश करेगा। लेकिन लोग भी बड़े खतरनाक थे, उन्होंने फैसला कर लिया था कि ओडिन हमें कितनी भी हंसाने की कोशिश करेगा लेकिन हम लोग नहीं हंसेंगे। ऐसा ही वो हर हफ्ते करता था और हर हफ्ते उसे थोड़े से पैसे मिलते थे। दोस्तों मजबूरी सब कुछ करा लेती है, यही दुनिया का एक नियम है जो हर किसी को जानना चाहिए।
अब क्या होता है, ओडेन को ऐसी करते करते एक साल बीत जाता है। अब ओडेन के हाथों में न्यूज़पेपर आता है जिसमें लिखा होता है कि रोल डी रॉजर अब इस दुनिया में नहीं रहे। इसके बाद ओडेन की हालत एकदम खराब हो जाती है कि उसके कैप्टन अब इस दुनिया में नहीं रहे। और अब हम लोग को दिखाया जाता है वो एग्जीक्यूशन वाला दिन, जिस दिन दोस्तों दुनिया के बड़े बड़े नामी पायरेट्स गोल्ड डी रॉजर का एग्जीक्यूशन देखने के लिए आए होते हैं। वहां पे Doflamingo, Buggy, Shanks, Mihawk, Crocodile, Gecko Moria, Dragon, Smoker जैसे बड़े बड़े लोग वहां पर मौजूद होते हैं। या फिर मैं ये बोलूं कुछ फ्यूचर में शिचिबुकाई बनने वाले हैं और एक बंदा फ्यूचर में वाइस एडमायरल बनने वाला है। मतलब कि सब ही दोस्तों क्या बड़े नामी पायरेट्स हैं फ्यूचर के, वो लोग गोल्ड डी रॉजर का एग्जीक्यूशन देखने के लिए आए होते हैं। और गोल्ड डी रॉजर अपनी आखिरी शब्द बोल के कि मैंने अपना पूरा खजाना One Piece जो है छोड़ दिया है, जाओ जाके ढूंढो, जिसको भी मिलेगा वो दुनिया में सबसे ताकतवर होगा। और अपनी ये आखिरी बात बोलकर गोल्ड डी रॉजर दुनिया से अलविदा ले लेता है और यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाता है। अब मैं बात करने वाला हूं दोस्तों एपिसोड 971 की, जो कि बड़ा ही मजेदार एपिसोड था, देखने में बहुत बढ़िया था, म्यूजिक, एनिमेशन, हर एक चीज परफेक्ट थी, मजेदार एपिसोड था। तो आइए फिर शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है बहुत ही छोटी बैटल से, और वो बैटल होती है गेको मोरिया वर्सेस काइडो के बीच में। इस बैटल को काइडो ने जीत लिया और मैदान में बड़े-बड़े धुरंधर नजर भी नहीं आए, जैसे कि किंग, क्वीन और जैक, ये तीनों मैदान में मुझे बिल्कुल नजर नहीं आए। गेको मोरिया इस बैटल को हार गया, लेकिन रियुमा की डेड बॉडी और उसकी स्वॉर्ड ले जाने में कामयाब रहा। दोस्तों मुझे हमेशा ऐसा लगा जैसे गेको मोरिया के पास अच्छा खासा पोटेंशियल है, लेकिन वो थोड़ा सा अंडररेटेड लगा। मतलब ये मेरी राय है, अब आप लोगों की क्या राय है आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हो। मुझे गेको मोरिया थोड़ा सा अंडररेटेड लगा। अब कहानी आगे बढ़ती है। यहाँ पर जो ओडेन होता है वो हर हफ्ते आता है कैपिटल में, डांस करता है और लोगों को हंसाने की कोशिश करता है। उसका डांस बच्चों को बहुत पसंद आता है, उसका गाना बच्चों को बहुत पसंद आता है, लेकिन जो वहाँ पर लोग हैं उन्हें ये चीज़ अब अच्छी नहीं लग रही होती है। वो इसके खिलाफ होते हैं क्योंकि उनका लॉर्ड जो शोगन बनने वाला था वानो का, आज वो कैपिटल में आके डांस कर रहा है चंद रुपयों के लिए। लोगों को ये बात बहुत बुरी लगती है और वो लोग बोलना भी शुरू कर देते हैं कि ओडेन पागल है। और मुझे तो ये भी लगता है कि ओडेन के जो बच्चे हैं वो भी पागल हैं, बीवी है वो भी पागल है।
जब ओडिन ये सब बातें सुनता है तो वो आकाज़ाया नाइन से बोलता है कि देखो मैं तो डांस करता हूँ नंगा होके, तो तुम लोग अगर चाहो तो मुझे छोड़ सकते हो। लेकिन यहाँ पे आकाज़ाया नाइन एक बात बोलती है कि जब हाँ ये हमारे लिए एक नॉर्मल बात है, हमने तुम्हें नंगे नाचते हुए देखा है तो हमें कोई टेंशन नहीं है। और आकाज़ाया नाइन ओडिन को छोड़ने का जो फैसला होता है वो तुरंत बोल देते कि हमें तुम्हें नहीं छोड़ना है, हम तुम्हें फॉलो करेंगे। ओडिन चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो वो डांस करता रहता है। लोग हमेशा उसे देखते हैं, लोगों को लगता है कि यह ठंड है लेकिन ये फिर भी नाच रहा है, ये बेवकूफ़ है क्या। ओडिन को कैपिटल में डांस करते हुए पाँच साल हो जाते हैं। तो अब बारी होती है दोनों को अपना वादा पूरा करने की। ओडिन ने अपना वादा ईमानदारी से पाँच साल निभाया, वो कैपिटल में पाँच साल तक डांस करता रहा। अब जो अपना प्रॉमिस था वो पूरा करने की बारी थी ओरोची की। तो ओरोची और ओडिन होते हैं आमने सामने। ओडिन ओरोची से बोलता है कि देखो मैंने अपना वादा ईमानदारी से निभाया, अब तुम्हारी बारी है कि तुम अपना प्रॉमिस पूरा करो। ओरोची बोलता है मैंने वादा किया था, कौन सा वादा, मुझे तो कोई वादा न, याद नहीं है। और ये सुनकर ओडिन समझ जाता है कि मेरे साथ धोखा हुआ है। उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। जो उसने वादा किया था काइडो और ओरोची ने कि हम तुम्हें शिप देंगे, वो वादा उन्होंने सिरे से निष्कासित कर दिया था कि हमें कुछ नहीं पता। ओरोची बोलता है कि मैं तुम्हारा वादा पूरा करूंगा, मैं तुम्हें यहाँ का शोगन बना दूंगा, तो तुम यहाँ तो बहुत अच्छी खासी तरक्की कर दोगे, तुम वानों को बहुत अच्छा बना दोगे, लेकिन मैं तो वानों को वेपन फैक्ट्री बनाना चाहता हूँ, मैं जितनी चाहे उतनी मशीनें लगाना चाहता हूँ वानों में। ये सुनकर ओडेन को गुस्सा आता है। यहाँ पर ओरोची अभी शांत नहीं होता है, वो बोलता है कि मैंने ह्यूगोरो को काइडो के हवाले कर दिया क्योंकि वो बहुत फुदक रहा था, उसकी बीवी मुठभेड़ के दौरान मारी गई। ये सुनकर ओडेन हिल जाता है और ये बोलकर ओरोची वहां से चला जाता है और वो बोलता है कि जितनी भी फैक्ट्री की जिम्मेदारी है वो मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूं। ओडेन का दिमाग खराब हो जाता है और ओडेन अब अपना बदला लेने के लिए तैयार होता है और वह सीधा हमला करने चला जाता है काइडो के ऊपर। ओडेन का प्लान बहुत बढ़िया था। ओडेन ने प्लान बनाया था कि काइडो जब पी के अपनी हवेली में सो रहा होगा तो मैं उसका सर धड़ से अलग कर दूंगा। और यही हो भी रहा होता है। ओडेन जो है अच्छा खासा अपने रास्ते पे जा रहा होता है, लेकिन तभी वो देखता क्या है कि वहां पे सोल्जर की पूरी बहार लगी हुई है, काइडो मैदान में है। इनका प्लान लीक हो चुका था और इन्हें इसकी भनक भी नहीं लगी होती है कि हमारा प्लान आखिरकार लीक कैसे हुआ। लेकिन कोई नहीं, ओडेन तैयार था, वो पूरा प्रिपेयर था, लड़ाई की बारी थी, वो लड़ने के लिए तैयार था। तभी काइडो आता है मैदान में और वो इन्हें बताता भी है ओडेन को कि आखिरकार इन्होंने इनसे प्रॉमिस क्यों किया था। काइडो बोलता है कि जिस टाइम तुम आए थे उस टाइम हम कमजोर थे, अगर हम तुमसे ऐसा वादा नहीं करते और तुम हम पे हमला कर देते तो यहाँ के वानों के जितने भी दामियों हैं वो भी हमारे खिलाफ हो जाते और शायद हम लोग हार भी जाते। इसलिए हमने थोड़ा टाइम मांगा ताकि हम यहाँ पे मजबूत हो सकें। तुम्हें पता है न्यूगेट और रॉजर ये दोनों ही बहुत ताकतवर पायरेट हैं, लेकिन ये दोनों बातों में आ जाते हैं तुम्हारी तरह, बस इनमें यही कमी है। और अब क्या होता है, ओडिन का दिमाग तो खराब होता ही है, वो सीधा मैदान में उतर जाता है और आकाज़ाया नाइन भी मैदान में उतर जाती है। जब ये दोनों हमला करते हैं दोस्तों, इतने पावरफुल होते हैं मैदान में कि ये ओपोनेंट को मार नहीं रहे होते हैं, सीधा उसका वजूद ही खत्म कर दे रहे होते हैं और ये शुरुआत में तो भारी पड़ रहे होते हैं। यहीं पर एपिसोड खत्म होता है। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, बहुत ज़्यादा सावधान, क्योंकि कोरोना बहुत तेज़ी से फैल रहा है दोस्तों। मास्क लगाए बिना घर से मत निकलना। Good bye.